नमस्कार, Desh Deshantar में आपका स्वागत है। आपके साथ मैं हूँ घनश्याम उपाध्याय। आजाद भारत के इतिहास में 26 नवंबर की तारीख बेहद खास है। दरअसल यही वो दिन है जब गुलामी की जंजीरों से आजाद होकर अपने स्वतंत्र अस्तित्व को आकार देने का प्रयास कर रहे राष्ट्र ने संविधान को अंगीकार किया था। इसी दिन संविधान सभा ने इसे अपनी स्वीकृति दी थी। इसी वजह से हम और आप इस दिन को संविधान दिवस के तौर पर जानते हैं। आज संविधान के 70 बरस पूरे हो चुके हैं। यूं तो संविधान ने हमारे जीवन के सामाजिक, आर्थिक और सांस्कृतिक हर पहलू पर कहें अमिट छाप छोड़ी है, लेकिन अगर बात महिलाओं की हो तो उनके दर्जे और स्थिति को और सुदृढ़ बनाने में संविधान की भूमिका बेहद अहम रही है। समय-समय पर संविधान में महिलाओं की स्थिति को मजबूत करने के लिए संशोधन किए जाते रहे, जिसका मुख्य कारण रहा भारतीय पुरुष प्रधान समाज में महिलाओं के साथ लैंगिक आधार पर भेदभाव। वहीं दूसरी ओर परंपराओं, रीति रिवाजों और मान्यताओं के चलते भी उन्हें समाज में बराबरी का दर्जा नहीं मिल पाया। संविधान ने न सिर्फ इसे पूरी तरह खत्म करने का काम किया, बल्कि अधिकारों को सुनिश्चित करने के साथ उनका क्रियान्वयन भी किया और ये सिलसिला साल दर साल जारी है। तो संविधान के इन 70 वर्षों में महिलाओं के लिए क्या कुछ खास रहा और कैसे महिलाओं की स्थिति में बदलाव आया, इन्हीं तमाम मुद्दों पर बात करने के लिए मेरे साथ बेहद खास मेहमानों का खास पैनल जुड़ रहा है। परिचय मैं करा दूं, मेरे साथ डॉक्टर आलोक शर्मा जुड़ रही हैं, सहायक प्रोफेसर हैं विधि संकाय दिल्ली विश्वविद्यालय में। मेरे साथ चर्चा में जुड़ रही हैं ऐश्वर्या भाटी, जो वकील हैं सुप्रीम कोर्ट में। स्वागत है ऐश्वर्या जी आपका। अदिति टंडन जुड़ रही हैं मेरे साथ, विशेष संवाददाता है द ट्रिब्यून से। अदिति आपका भी स्वागत। चर्चा की शुरुआत अदिति आप ही से करते हैं। नारी उत्थान को लेकर हमेशा चर्चा होती रही, इस चर्चा में संविधान का कितना बड़ा योगदान है, संविधान ने कितना बल दिया इस चर्चा को, कैसे आप आंकती हैं अदिति?
देखिए, संविधान निर्माताओं की अगर आप कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली की डिबेट्स उठा के देखेंगे तो उसमें बहुत ज़ाहिर हो जाता है कि जितने भी हमारे कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली के मेंबर्स थे उनका बहुत स्ट्रेस था इक्वालिटी ऑफ सेक्सेस पर, कि महिला और पुरुष में कोई भेदभाव शुरुआत से अगर ना रखा जाए तो एक सशक्त समाज की रचना हो सकती है। इसी वजह से घनश्याम, जो सबसे इम्पोर्टेंट जिसको कहते हैं प्रोविज़न हमारे Indian Constitution का था, वो था एडल्ट फ्रेंचाइज की राइट महिलाओं को शुरुआत से थी। बहुत सारे देशों में महिलाओं को संघर्ष करने पड़े, न सिर्फ मिडिल ईस्ट के देशों में बल्कि यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका में, यूरोपियन बहुत सारी कंट्रीज़ में महिलाओं को बहुत से संघर्ष करने पड़े राइट टू वोट अर्जित करने के लिए। लेकिन भारत के संविधान निर्माताओं ने ये राइट टू वोट शुरुआत से ही, जिसको कहते हैं जीनिसिस ऑफ द Constitution में रखी। जब आपको पॉलिटिकल पार्टिसिपेशन में इक्वालिटी दे दी जाती है तो समाज के हर पहलू में आपकी वॉइस उतनी ही इम्पोर्टेंट हो जाती है जितनी कि पुरुषों की।
जैसा कि बी आर अंबेडकर जी जो फादर ऑफ the Constitution हम जिनको कहते हैं, उन्होंने बड़े साफ लफ्ज़ों में ये कहा था कि पॉलिटिकल पावर के लिए, पॉलिटिकल पावर पॉलिसी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। और वो पॉलिटिकल पावर आपको किससे मिलती है? वो इससे मिलती है घनश्याम कि आप ना सिर्फ अपना एडल्ट फ्रेंचाइज एक्सरसाइज करके वोट कर सकें, बल्कि आपको ये भी हक दिया जाए शुरुआत से ही कि आप कंटेस्ट भी कर सकें इलेक्शंस में। तो बड़ा ही प्रोग्रेसिव Indian Constitution रहा इस मामले में कि शुरुआत से ही एक फंडामेंटल राइट टू वोट महिलाओं और पुरुषों को इक्वल फुटिंग पे दी गई। महात्मा गांधी जो हमारे फादर ऑफ the nation थे, उन्होंने हर समाज के हर वर्ग को लेकर बातें कही और महिलाओं को लेकर बहुत ही उम्दा बातें कही और उन्होंने ये कहा कि महिलाओं के बगैर समाज की रचना हो ही नहीं सकती, क्योंकि पूरे विश्व का आधा हिस्सा महिला हैं।
ठीक बात।
तो अगर पुरुष इम्पॉर्टेंट हैं तो महिला उतनी ही इम्पॉर्टेंट है। उसी तरीके से आप directive principles of state policy को उठा के देख लीजिए, जो अभिन्न अंग है Constitution of India का, उसमें बल दिया गया रिफॉर्म्स पर, लेजिस्लेटिव रिफॉर्म्स पर, जो कि Women's Empowerment का जो की जो राह है उसको प्रज्वलित करें। हमने बहुत पहले ही विडो रीमैरिज का रिफॉर्म देखा हमारे देश में, हमने सती प्रथा का अंत देखा अपने देश में। ये सब कॉन्स्टिट्यूशनल मैंडेट के तहत हमने देखा, क्योंकि Constitution ने ये कहा क्लियर टर्म्स पे कि ना सिर्फ राइट टू वोट है महिलाओं को, बल्कि right to life and right to dignity उतने ही इम्पॉर्टेंट फंडामेंटल राइट्स हैं।
ठीक।
और ये सब जो तमाम रिफॉर्म्स हमने देखे अपने सोशल रिफॉर्म्स, एक टाइम तो ये था घनश्याम कि हम सोच भी नहीं सकते थे कि सती प्रथा से कोई लड़ सकता है, कि विडो रीमैरिज पॉसिबल हो सकती है, कि चाइल्ड मैरिज के ख़िलाफ़ इतना स्ट्रिंजेंट एक लॉ बन सकता है।
हम्म। हम्म।
तो हमारी Constitution का जो ढांचा है वो इतना मजबूत था कि इन सब आगे अधिनियमों को और एक्ट्स को बल मिला और सोशल रिफॉर्म का एक रास्ता खुलता चला गया। उसके बाद सक्सेशन लॉज आई, हिंदू सक्सेशन लॉ में कितने चेंजेस हुए जिसमें महिला को इक्वल राइट दी गई प्रॉपर्टी में जैसे कि पुरुषों को।
ठीक। हम्म, ठीक है, तो रफ्ता रफ्ता धीरे धीरे सारी बातें होंगी। लेकिन डॉक्टर आलोक, इस बीच ये भी समझाइए, असल में भारतीय महिलाओं की स्थिति की बात करते हैं तो शुरुआत से ही काफी अप एंड डाउन उसमें हमने देखे और कह सकते हैं कि ये महिलाओं की विकास यात्रा संक्रमण काल से भी गुजर रही है, इसमें नेगेटिव और पॉजिटिव दोनों ही एलिमेंट हैं। इस विकास यात्रा को असल में Constitution, संविधान कितना स्थायित्व देता है, स्टेबिलिटी देता है?
देखिए, सबसे पहले तो मैं आपके दर्शकों को संविधान दिवस की शुभकामनाएं देती हूँ। हमारे संविधान में जो हमारी प्रस्तावना से ही शुरुआत होती है, प्रस्तावना में ही हम बताते हैं कि किस तरह से संविधान में हमने क्या-क्या लिखा है। वही हमने लिखा है कि समानता का अधिकार, सभी को समान न्याय, ये सारी चीज़ें हमारे प्रियम्बल में पहले से लिखी गई हैं। उसके बाद उन्हीं आधार पर संविधान में विशेष जो हमारे अलग अलग प्रोविजंस बनाए गए हैं, जैसे कि सबसे महत्वपूर्ण, जैसे अदिति ने भी बात की है, फंडामेंटल राइट्स जो हमारे मौलिक अधिकार हैं, उसमें सबसे महत्वपूर्ण अधिकार है समानता का अधिकार। और वहाँ साफ साफ लिखा है कि किसी भी लिंग, धर्म, जाति के आधार पर कोई भेद नहीं होगा, सभी लोग कानून की नज़र में बराबर हैं और कानून के सामने बराबर हैं। उसमें ही महिलाओं का, क्योंकि हम पुरुष महिलाओं में दो में देखते हैं, तो महिलाएं भी उतनी ही कानून की हकदार हैं जितने कि पुरुष। उसके बाद हमारा अन्य जो एक समानता का अधिकार का एक खास है आर्टिकल पंद्रह तीन, उसमें साफ साफ ये लिखा है कि अगर सरकार को लगता है तो महिलाओं और बच्चों के लिए विशेष तरह के कानून उसमें बनाने का प्रावधान दिया गया है। तो उसके तहत भारत में जब से हमारा आज़ादी हमें मिली है तब से सरकारों ने 50 से ज़्यादा कानून ऐसे हैं जो महिलाओं की संरक्षण के लिए बनाए हैं और वो सारे अधिकार वहीं से ही वो अपना लेते हैं।
जी।
उसके अलावा बाकी सारे शोषण के अधिकार, शोषण के खिलाफ अधिकार है, डिग्निटी का अधिकार है, और सारे अधिकार जो पुरुषों को है वो मौलिक अधिकार में दिए हैं।
हम्म।
मौलिक ड्यूटीज़ भी हमारी हैं, कर्तव्य भी, जिसमें कि हम उन सभी ऐसी कुरीतियों को छोड़ेंगे जो महिलाओं के खिलाफ हैं, तो वो एक बहुत है प्रोविज़न। साथ में डायरेक्टिव प्रिंसिपल्स हैं, और डायरेक्टिव प्रिंसिपल्स में समान काम के लिए समान तनख्वाह का अधिकार है, सबको समान जीने का अधिकार है, फ्री लीगल एड भी है। लेकिन जो सबसे महत्वपूर्ण अधिकार है मेरे हिसाब से कानून में, डायरेक्टिव प्रिंसिपल्स में, वो यूनिफॉर्म सिविल कोड है, समान नागरिक संहिता।
हम्म।
क्योंकि हम देखते हैं भारत देश में हमारे आज भी महिलाओं के लिए कहीं ना कहीं पर्सनल लॉज में काफ़ी डिस्क्रिमिनेशन है। चाहे हम हिंदू लॉ की बात करें, क्रिश्चियन लॉ की बात करें, मुस्लिम लॉ की, कोई भी आप धर्म उठा के देख लीजिए, तो अगर यूनिफॉर्म सिविल कोड हम उसकी तरफ हम जाते हैं तो मुझे लगता है सबसे बड़ी चीज़ हमारे संविधान में ना, समान नागरिक संहिता है, जिसमें कि सच में हम महिलाओं को बराबरी के अधिकार दे सकते हैं।
ठीक बात है। हम्म। हम्म। ठीक है ऐश्वर्या जी, असल में कई बातों का जिक्र हुआ, लेकिन इन सत्तर वर्षों को हम महिलाओं के हिसाब से समझने की अगर कोशिश करते हैं और थोड़ा सा बैक गियर लगाते हैं, सबसे पहले जाने की कोशिश करते हैं, तो पहला छोटा या फिर वो पहला बड़ा कदम कौन सा था जो महिलाओं के सशक्तिकरण के लिए संविधान में रचा गया?
देखिए, किसी भी एक कदम को पहला छोटा या पहला बड़ा कहने के बजाय इसकी संविधान की जो पूरी स्कीम है, जो मेरे अभी कॉलीग्स ने भी बताई, फंडामेंटल राइट्स में सबसे इंपॉर्टेंट बात थी कि टू टू स्टार्ट विद ही ये डिस्क्रिमिनेटरी Constitution नहीं था।
हम्म। हम्म।
इसमें पहले से ही महिलाओं को इक्वल अधिकार था, चाहे वो सोशल राइट्स हों, पॉलिटिकल राइट्स हों या इकोनॉमिक राइट्स हों। एक इंटरेस्टिंग बात जो अभी आलोक जी ने बताई वो थी आर्टिकल 15(3 की, जो एक अफर्मेटिव एक्शन की बात करते हैं। देखिए, महिलाएं क्योंकि इतनी सदियों तक अलग तरह के हैरेसमेंट से गुजरी थी और अलग अलग तरह की यातनाओं से गुजरी थी, इसलिए उसको स्पेशली ध्यान में रखते हुए उनको उसमें Constitution में एक अफर्मेटिव एक्शन की बात करी कि अगर उनको उनको एट पार लाने के लिए, सेम पेडेस्टल पे लाने के लिए कुछ स्पेशल संरक्षण या स्पेशल अधिकारों की ज़रूरत हो तो वो इक्वालिटी की एक्सेप्शन क्रिएट करके और एक अफर्मेटिव एक्शन की तरह क्रिएट किया गया। अभी और बात करी गई जो यूनिफॉर्म सिविल कोड की बात है, वो भी बहुत इंपॉर्टेंट बात है। इवन मैटरनिटी लॉज जो हैं वो मैटरनिटी अधिकार भी डायरेक्टिव प्रिंसिपल्स से ही फ्लो करते हैं।
वो भी
फंडामेंटल राइट्स में काफ़ी अधिकार हैं, फंडामेंटल ड्यूटीज़ हैं जो क्लियरली डिफाइंड हैं और डायरेक्टिव प्रिंसिपल्स हैं। उसके अलावा पूरा जो हमारे Constitution का क्योंकि जो ट्रिनिटी है और जो the golden threads that runs through the constitution, वो पूरी तरह जेंडर जस्टिस, जेंडर न्यूट्रलिटी और जेंडर इक्वालिटी के ऊपर ही उसी पे करती है। अभी आप रिसेंटली जो सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट आए हैं, चाहे वो चाहे वो ट्रिपल तलाक के की प्रैक्टिस को अनकॉन्स्टिट्यूशनल करार दे के और इलीगल करार किया गया, दो साल पहले का जजमेंट था, वो आर्टिकल 21 की तर्ज पे ही ये आ, मतलब ये पूरा आर्ग्यूमेंट था कि right to live with dignity of women, वो ये वो उसके अधिकार के अगेंस्ट में है ट्रिपल तलाक की प्रैक्टिस। या फिर एडल्ट्री के कानून को, जैसे कि मैं प्रैक्टिस में बता रही हूँ आपको कि एडल्ट्री के कानून को जो पिछले साल सुप्रीम कोर्ट ने सेट असाइड किया, उसको यही कह के किया कि एडल्ट्री का कानून महिलाओं को एक ऑब्जेक्ट की तरह ट्रीट करता है तो कॉन्स्टिट्यूशनल प्रिंसिपल्स से खरा नहीं उतरता, जबकि एडल्ट्री का कानून मैकाले का बनाया हुआ कानून है और 1860 से हमारे हमारे इंडियन पीनल कोड में है, लेकिन कॉन्स्टिट्यूशनल मोरालिटीज़ और कॉन्स्टिट्यूशनल प्रिंसिपल्स पे वो खरा नहीं उतरता, क्योंकि it allowed sexual intercourse with women, you know, with if it was with the consent and connivance of the husband it was not an offence, otherwise offence था।
ठीक बात है। हम्म।
तो इस तरह की जो इंटरप्रिटेशन और लैंग्वेज थी उसको पूरी तरह गलत माना। तो जेंडर जस्टिस, जेंडर इक्वालिटी और जेंडर जेंडर डिग्निटी को Constitution बहुत फर्म तरीके से आगे बढ़ाता है और उसी की तर्ज पे ये इतने कानून भी बने हैं।
ठीक। हम्म अदिति, असल में हम सामाजिक स्थिति में महिलाओं की स्थिति बेहतर पाने के दावे लगातार करते रहे, लेकिन उस बदलाव को अगर हम समझने की कोशिश करें आपकी जबानी, जो असल में घर में शुरू होता है, घर पे महिला पे अत्याचार, घरेलू हिंसा, उसके साथ मारपीट, जो शायद तब चर्चा का विषय भी ना रहा हो, या फिर महिलाएं उसे बोलने की हिम्मत भी ना रखती हों, या फिर कहा जाता हो कि देखिए शादी के साथ इस तरह के बर्ताव या इस तरह की हिंसा तो गिफ्टेड है। क्या ये एक बड़ा बदलाव था महिलाओं के जीवन में जिसे Constitution ने भी देखा?
बिल्कुल ठीक कह रहे हैं आप, ये एक बहुत ही कॉम्प्लेक्स डिबेट है घनश्याम।
एग्जैक्टली।
देखिए, कोई भी लॉ बना देने से या संविधान में कोई भी प्रावधान कर देने से वो प्रावधान सार्थक नहीं हो जाता। वो सिर्फ एक पहला कदम होता है किसी सार्थकता की जर्नी की तरफ।
तो Constitution में बहुत प्रावधान किए जैसा कि हमारे साथियों ने बताया, लेकिन क्या व्यवहार में समाज ने उन सब चेंजेस को अडॉप्ट किया? तो आज भी आपने बहुत खूबसूरत कुछ देर पहले बात कही थी कि एक अभी तक कश्मकश से गुजर रही हैं भारत की महिलाएं, जबकि Constitution में कोई ऐसी चीज़, कोई कमी नहीं है महिला सशक्तिकरण को लेके, लेकिन अगर आप व्यवहार में देखें तो आज तक महिलाओं के साथ जो प्रताड़ना हो रही है हर लेवल पर, यहाँ तक कि आज तक हमें कानूनों की ज़रूरत पड़ रही है घनश्याम, महिलाओं को बचाने के लिए यौन शोषण से, महिलाओं को बचाने के लिए घरेलू हिंसा से, डोमेस्टिक वायलेंस के ख़िलाफ़ अभी एक्ट एक बना है, बहुत बहुत पुराना नहीं है।
हम्म। हम्म।
उसके बाद क्रिमिनल लॉ की कितनी सारी अमेंडमेंट्स हुई 2016 के जो दिसंबर 16 का जो 2012 का जो गैंग रेप था, उसके बाद कितनी सारी अमेंडमेंट्स हुई।
बारह। हम्म।
तो Constitution का सहारा लेकर हमारी पार्लियामेंट ने बहुत इम्पोर्टेंट लॉज को इनैक्ट किया है, लेकिन क्या हमारा समाज बदलाव के लिए तैयार है या नहीं? क्योंकि ये सब constitution is as good as its people, क्योंकि Constitution को इम्प्लीमेंट तो लोग ही करेंगे, पार्लियामेंट की जो लॉ बनेगी उसको व्यवहार में तो हमारी इंस्टीट्यूशंस ही लाएंगी।
हम्म। हम्म।
तो ये डिबेट अभी तक चल रहा है और हम ये ना भूलें कि इतने साल बाद इतनी प्रोग्रेसिव Constitution के बावजूद महिलाओं का जो पॉलिटिकल पार्टिसिपेशन है हमारी पार्लियामेंट में वो नॉमिनल है, 11% है सिर्फ। और अगर आप पूरे विश्व का इंडेक्स उठा के देखें, जो इंटर पार्लियामेंट्री यूनियन है, तमाम विश्व की पार्लियामेंट्स का जिन्होंने एनालिसिस किया है, तो लेटेस्ट एनालिसिस में ये पाया गया है कि पूरे विश्व के अगर 190 कंट्रीज़ को रैंक किया गया है, उसमें से भारत 144th पोजीशन पे है, जबकि नेपाल 37th पोजीशन पे है।
हम्म। हम्म।
तो हमारा इमीडिएट नेबर साउथ एशिया में अगर ये करके दिखा सकता है, और देखिए महिलाएं जब पॉलिटिकल पार्टिसिपेशन में बढ़ेंगी तो उसका असर पॉलिसी पे नज़र आएगा, उसका असर लॉज पे नज़र आएगा। जब हम पुरुष प्रधान सोसाइटी है हमारी आज भी, तो इस वजह से कहीं ना कहीं महिलाओं की जो सशक्तिकरण की आवाज़ है वो पॉलिटिकल प्रोसेस में कहीं ना कहीं दब जाती है घनश्याम, क्योंकि पॉलिटिकल प्रोसेस में उनकी पार्टिसिपेशन नॉमिनल है, जो बढ़नी चाहिए।
हम्म। ठीक है।
और जो डिबेट अभी तक हो रही है, विमेंस कोटा बिल की डिबेट अभी तक जारी है, हम दशकों से इसके बारे में बहस कर रहे हैं, लेकिन अभी तक कोई उस पर सहमति नहीं बन पाई है।
हम्म। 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 ठीक है, लेकिन डॉक्टर आलोक, भारतीय संविधान में तिहत्तरवें और चौहत्तरवें संशोधन में जो स्थानीय निकायों में महिलाओं की भागीदारी सुनिश्चित करने की बात करती है, वो तो इसी बात को बल देती है ना कि ज्यादा से ज्यादा पार्टिसिपेशन हो।
जी, लेकिन वो ये बहुत बड़ा कदम था जो संविधान ने उठाया और उसमें 33% महिलाओं को आरक्षण मिला, लेकिन उसका सही इस्तेमाल हो ये देखना बड़ी बात है।
हम्म।
क्योंकि ज़्यादातर केसों में देखा गया है कि महिलाएं सरपंच तो बन जाती हैं या वो उनका सिलेक्शन तो हो जाता है उन बॉडीज़ में, लेकिन असल में उन्हें घर में बैठाया जाता है और उनके पति या उनके भाई या उनके पिता ही उनके नाम पर ये सारा चलाते हैं।
हम्म।
तो बात यह है कि उन तक ये कैसे पहुंचे कि हम ये वास्तव में हमारे सशक्तिकरण के लिए है, वास्तव में ये हमारी पावर है, वास्तव में हमें ये काम करना है।
हम्म।
तो इस बात की अवेयरनेस, जागरूकता करना बहुत ज़रूरी है। साथ ही में इसके अलावा भी मैं ये ज़रूर कहना चाहती हूँ, जैसे कि अदिति ने उठाया प्रश्न कि हमारी पार्लियामेंट में महिलाओं का नहीं है, उसी तरह से आप देखिए अगर हम जुडिशरी ने, जो भारत का जुडिशरी है, बहुत कुछ महिलाओं के अधिकारों को उन्होंने दिया है और बहुत एक बहुत बड़ा श्रेय जाता है उन्हें महिलाओं के अधिकारों को संरक्षित करने का। लेकिन अगर आप प्रक्रिया देखें कि सुप्रीम कोर्ट तक कैसे जज पहुंचते हैं, क्या मैकेनिज्म है, क्या क्राइटेरियन है, तो महिलाएं तो बहुत पीछे हैं उसमें, क्योंकि आप सीनियरिटी के बेसिस पे जाएंगे। तो मुझे लगता है कहीं ना कहीं जैसे कि हमने लोकल बॉडीज़ में महिलाओं का किया, ऐसे ही कुछ ना कुछ हमें रूल्स जुडिशरी में भी, हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट लेवल पर भी महिलाओं के लिए करने चाहिए, ताकि जितनी महिलाएं आगे आएँ। आज तक ऐसा नहीं है कि पुरुष जजों ने नहीं किया, उन्होंने बहुत अधिकार दिए हैं, लेकिन महिलाओं का पार्टिसिपेशन इन जगहों पर भी होना मुझे लगता है बहुत ज़रूरी है।
हम्म। हम्म।
तो कुछ उसके लिए भी विशेष प्रावधान होने चाहिए।
हम्म तो ऐश्वर्या, माना जाए कि लैंगिक आधार पर महिलाओं के साथ जो भेदभाव हो रहा था समाज में, उसको दूर करने के लिए संविधान ने कुछ चीजें तो सुनिश्चित कर दी, लेकिन एग्जीक्यूशन उस लेवल पर नहीं हो रहा है। क्या इसे हम ऐसे ही समझें?
नहीं, ऐसा कहना मैं आपकी बात से इत्तेफाक नहीं रखूंगी, क्योंकि कॉन्स्टिट्यूशनल प्रिंसिपल्स बहुत फर्मली इन प्लेस हैं।
हम्म।
उन कॉन्स्टिट्यूशनल प्रिंसिपल्स को का एक्सरसाइज कंटिन्यूसली चल रहा है।
हम्म।
पिछले सत्तर साल में कई ऐसे कानून आए हैं जो महिलाओं के के एम्पावरमेंट के लिए है, उनके संरक्षण के लिए है। आपने जो डोमेस्टिक वायलेंस की बात करी वो एक्ट 2005 में आया है, जो हिंदू मैरिज एक्ट में सक्सेशन में चेंज आया वो बाद में आया है।
हम्म। हम्म।
पर देखिए, एक बात हमें नहीं भूलनी चाहिए, जो हमारे पर्सनल लॉज हैं, जो अभी हम अभी भी हमारी सिविल रिलेशनशिप्स हैं, और वो सिविल रिलेशनशिप्स कौन सी रह गई हैं? खाली हमारी जो शादी की रिलेशनशिप्स हैं और परिवार की रिलेशनशिप्स हैं, वो रिलेशनशिप्स आज भी हमारे पर्सनल लॉज गवर्न करते हैं। वहाँ पे जेंडर न्यूट्रल और रिलीजन न्यूट्रल कानून नहीं है। वहाँ उन पर्सनल लॉज के नाम पे आज भी महिलाओं का बहुत शोषण हो रहा है और किसी न किसी तरीके से यूनिफॉर्म सिविल कोड का पूरा रेजिस्टेंस ही इसीलिए है कि ताकि महिलाओं को इक्वल अधिकार नहीं मिले। आज महिलाएं हर वॉक ऑफ लाइफ में हैं घनश्याम जी, ऐसा नहीं है कि कोई भी ऐसा फील्ड हो जो रह गया हो, चाहे वो फाइटर पायलट्स हों, चाहे सुप्रीम कोर्ट के गलियारे हों, चाहे वो संसद के गलियारे हों, चाहे स्पेस हो, हर जगह महिलाओं ने अपनी जगह बनाई है। लेकिन जितने अनुपात में जरूरी हैं उतने अनुपात में नहीं आई हैं।
हाँ, मैं वही कह रहा था। हम्म।
आज भी जो ये मेल बैस्टन्स हैं, इन मेल बैस्टन्स में महिलाएं as individual cases and individual examples of excellence जरूर हैं, पर पर एज अ क्लास महिलाओं का, स्वामी विवेकानंद ने कहा था, पुरुष और महिला दोनों एक पक्षी के दो पंखों की तरह हैं।
हम्म।
एक अगर पंख को पूरा रिप्रेजेंटेशन नहीं मिलेगा तो एक पंख से पक्षी खाली टेढ़ी उड़ान उड़ सकता है। तो हमारे देश के, हमारे समाज के, हमारे परिवार की सही उड़ान के लिए ज़रूरी है कि हमारी महिलाएं, और ये नहीं कि सब जाके सुप्रीम कोर्ट में जाएं या सब स्पेस चली जाएं या सब पुलिस में भर्ती हो जाएं, अपनी अपनी अपेक्षा, अपनी अपनी एस्पिरेशन को पूरा कर पाएँ, अपनी फ्रीडम से रह पाएँ। आज भी बेसिक जो लड़ाई है, आज महिला अपनी बेसिक सेफ्टी की लड़ाई भी लड़ रही है पब्लिक स्पेसेस में, वो ये अनफॉर्चुनेट है कि वो पब्लिक स्पेसेस की लड़ाई भी आज लड़नी पड़ रही है। सेक्सुअल हैरेसमेंट का डेटा आज भी मतलब इतना शर्मनाक है कि वो सेक्सुअल हैरेसमेंट आज भी छोटी बच्चियों और महिलाओं के साथ में जो घर के या डोमेस्टिक या नॉन सराउंडिंग्स हैं, उन सराउंडिंग्स में सेक्सुअल हैरेसमेंट सबसे ज़्यादा हो रहा है। तो जब तक ये बेसिक लड़ाइयाँ ही लड़ती जाएंगी, आज बड़े राइट्स देने की बात तब आएगी जब इकोनॉमिक इंडिपेंडेंस महिलाओं के पास होगी। कहने के लिए सोशल इंडिपेंडेंस और पॉलिटिकल इंडिपेंडेंस आ गई है, पर इकोनॉमिक इंडिपेंडेंस और पर्सनल लॉ से इंडिपेंडेंस जब तक नहीं आएगी तब तक सही मायने में वो वो अनुपात में महिलाएं अपना देश को कंट्रीब्यूशन भी नहीं कर पाएंगी जो उनका जो उनका पूरा अस्तित्व है उसके हिसाब से।
हम्म ठीक है, तो अदिति, ये माना जाए कि संविधान ने जो अधिकार दिए उसने कम से कम महिलाओं को खुद के प्रति जो सोच होनी चाहिए, जो नजरिया होना चाहिए, उसमें भी बदलाव करने की कोशिश की, क्योंकि जब तक खुद को देखने का नजरिया नहीं बदलेंगे, इस डॉक्टर आलोक भी कह रही हैं कि जो ग्राम पंचायतें हैं, स्थानीय निकाय हैं, वहां उनकी जिम्मेदारी सुनिश्चित हो भी जाए, लेकिन वहां पे भी उन्हें एक सहारा चाहिए होता है या वो सहारा खुद ब खुद आ जाता है। खुद को बदलने का काम भी संविधान ने किया क्या इन सत्तर बरस में?
नहीं, बिल्कुल, जब अधिकार मिलेंगे तभी सशक्तिकरण होगा, तभी अपनी प्रति भी रवैया महिलाओं का इसीलिए बदला है। एक एश्योरेंस मिलती है, एक सेटिस्फैक्शन और कॉन्फिडेंस मिलता है जब देश का संविधान आपकी तरफ इक्वालिटी रखता हो तो नेचुरली एक आपको सेटिस्फैक्शन मिलती है। और ये बात भी सही है कि महिलाओं को जब जब अपॉर्चुनिटी मिली है हमारे देश में घनश्याम, उन्होंने अपना सिक्का जमाया है, कोई भी फील्ड हो, जैसे ऐश्वर्या अभी कह रही थी, बल्कि रियो ओलंपिक्स में तो आ, सब पूछ रहे थे कि मेल एथलीट्स कहाँ गए, क्योंकि जितने भी पदक थे सब महिलाओं ने ही पाए थे।
हम्म हम्म हम्म
और हम उस वक्त हम ये आर्टिकल्स लिख रहे थे कि ये क्या हुआ अचानक कि सारा का सारा डंका भारत का महिलाओं ने ही बजाया। तो दिखाया ये गया है, हमारे इतिहास ने भी ये दिखाया है कि जब जब महिला को आपने अपॉर्चुनिटी दी है उन्होंने बहुत अच्छा काम करके दिखाया है। लेकिन यहाँ एक मैं छोटी सी बात जो जोड़ना चाहूँगी वो है कि हमारा जो एडवर्स सेक्स रेशो है घनश्याम, 927 महिलाएं हैं हर हज़ार पुरुषों के प्रति, तो यहीं से हमारी प्रॉब्लम शुरू हो जाती है। मिसिंग वुमेन हमारी सोसाइटी का एक बहुत बड़ा चैलेंज है जो सिर्फ पॉलिटिकल विल और सामाजिक दृष्टिकोण को बदलने से ही ठीक हो सकता है। आज की डेट में अगर आप इलेक्टोरल डेटा हमारे देश का उठा के देखें तो 65 मिलियन के करीब जो महिलाएं हैं, जो 20% महिलाएं एलिजिबल हैं वोटिंग के लिए, वो 20% महिलाएं 65 मिलियन हमारे इलेक्टोरल रोल्स में हैं ही नहीं। तो इसका मतलब कि उसी प्रोसेस में, क्योंकि एडवर्स सेक्स रेशो है हमारा, और अगर आप इलेक्टोरल डेटा देखें तो उसमें और भी ज़्यादा एडवर्स सेक्स रेशो है जनरल सेक्स रेशो के कंपैरिजन में।
हम्म
तो ये बहुत डीप और बहुत कॉम्प्लेक्स चैलेंजेस हैं और कोई भी सोसाइटी तब तक सक्सीड नहीं कर सकती जब तक उसका समाज ये ना समझ ले कि Constitution और लॉज उतने ही इफ़ेक्टिव हैं जितना कि समाज उनको बनाना चाहता है। अभी ऐश्वर्या ने कहा कि हम अभी तक सेफ्टी की लड़ाई लड़ रहे हैं पब्लिक स्पेसेस में, laws after laws are being enacted, लेकिन रेप्स का डेटा, बच्चों के साथ उत्पीड़न का डेटा बढ़ता जा रहा है और हीनस क्राइम्स बढ़ते जा रहे हैं। ये क्या वजह है? ये हमारे समाज को क्या हो रहा है?
ठीक बात।
तो समाज अपनी सारी रिस्पॉन्सिबिलिटी Constitution पे या पार्लियामेंट पे या इलेक्टेड लीडरशिप पे डाल के अपने हैंड्स वॉश नहीं कर सकता है।
हम्म।
सोसाइटी को भी अपनी जिम्मेदारी समझनी होगी।
हम्म। ठीक है, लेकिन डॉक्टर आलोक, ये कहा जाता है, सुना जाता है कि देखिए कंधे से कंधा मिलाकर महिला पुरुष साथ चल रहे हैं, लेकिन क्या एग्जैक्ट परिस्थितियों में वो कंधे से कंधा सही तौर पे मिलता हुआ दिखाई देता है? और इसी तरफ संविधान ने जब ध्यान लिया तो जो कार्यस्थल पे शोषण होता है महिलाओं का, उस ओर भी काम किया गया। इस ओर संविधान का योगदान आप कितना इंपॉर्टेंट मानती हैं मैम?
संविधान ने महिला पुरुषों को हर चीज़ बराबर दी है, बिल्कुल समान दिया है, और ये जिम्मेदारी सरकारों पर, जुडिशरी पर, न्याय सब पर दी गई है कि उन अधिकारों को, उनको वो महिलाएं पाएं उन अधिकारों को।
हम्म।
लेकिन जैसे कि अदिति ने बताया, ऐश्वर्या ने बताया कि आज भी समाज इन चीज़ों को मानने के लिए तैयार नहीं है। अधिकार तो संविधान में है, कानून 50 से ज़्यादा महिलाओं के लिए बनाए गए हैं, लेकिन धरातल पर उन कानूनों का कितना पालन हो रहा है ये सबसे बड़ी समस्या है।
हम्म।
और इसका एक बहुत बड़ा कारण है कि महिलाएं अपने अधिकारों के बारे में जानती ही नहीं हैं, उन्हें अवेयरनेस ही नहीं है कि हमारे पास ये कानून है।
हम्म।
जैसे घरेलू हिंसा है, 15 साल पहले कानून आया, लेकिन महिलाओं को उसके बारे में जानकारी ही नहीं है।
हम्म।
ऐसे ही बहुत सारे कानून हैं जो कि महिलाओं के लिए रोज़मर्रा की ज़िंदगी में काम दे सकते हैं, लेकिन उन्हें उनका पता ही नहीं है। तो जब उनके पास जागरूकता ही नहीं है, उनके पास वो साधन ही नहीं है कि वो, जिनके पास जागरूकता है उनके पास साधन नहीं है, तो वो कंधे से कंधा मिलाकर पुरुषों के साथ कैसे चल पाएंगी।
ठीक। हम्म। हम्म।
हाँ, इसमें उनकी अपनी भागीदारी भी है, उनका अपना भी सोचना बहुत ज़रूरी है। जैसे आज हर जगह महिलाएं आगे हैं, लेकिन उसमें साथ में उनको सपोर्ट की ज़रूरत भी है, सरकार हो चाहे जुडिशरी हो या और भी हमारे तंत्र हो सरकार के।
ठीक है। हम्म। हम्म। ठीक है ऐश्वर्या, जीवित दस्तावेज कहते हैं संविधान को, और ये जीवंतता महिलाओं के जीवन में बनी रहे इसकी कोशिश भी हुई, लेकिन जैसे डॉक्टर आलोक भी कह रही हैं अधिकार होना एक अलग बात है, लेकिन उनका पता होना, उनका इल्म होना दूसरी बात है। ये जो बीच का वैक्यूम है ये भरेगा कैसे?
भर रहा है घनश्याम जी, रास्ता तो चल ही रहा है, जो जर्नी हमने देखी है।
हम्म। कोशिशें क्या हुआ ऐश्वर्या?
नहीं, आ, खाली कोशिश की, और कोशिश से ही तो सब होता है घनश्याम जी, कोशिश के बिना कुछ हो ही नहीं सकता।
हम्म। हम्म।
और देखिए, हिंदुस्तान की महिलाओं ने संविधान के साथ में अपनी जर्नी को एक बहुत अच्छी तरीके से शुरू किया है।
हम्म।
बाकी देशों का कंपैरिजन अदिति जी पहले ही बता चुकी हैं। उसके बाद में जो सारे कानून आए जिनकी चर्चा अभी हमने की है, उन कानूनों ने महिलाओं को बहुत और ज़्यादा सोशल स्पेसेस में, पॉलिटिकल और इकोनॉमिक स्पेसेस में जगह देने की कोशिश करी है। समाज का नज़रिया बदलना पड़ेगा, बहुत सारी चीज़ें होनी पड़ेगी। It's it's a continuous journey. ये नहीं हो सकता कि ये सो इन सो ईयर्स में ये हो गया, अचीव हो गया तो इसके आगे बात खत्म हो गई। But this is a journey which is surely and securely progressing in the in the future. ये ऐसी जर्नी नहीं है कि स्लो चल रही है, बहुत सारे चैलेंजेस हैं, लेकिन आ, महिलाओं के के पूरे आयाम वो पूरे अपनी एस्पिरेशंस को फुलफिल करें और देश में एक सुदृढ़ योगदान दे देश को और समाज को आगे बढ़ाने के लिए, उससे कोई भी उनको रोक नहीं सकता।
ठीक
और और बहुत सारी इंस्पिरेशनल महिलाएं हैं समाज में जो ये पूरी अवेयरनेस भी बढ़ा रही हैं और इस जर्नी को आगे भी बढ़ा रही हैं, और हमारे कानून उनको पूरी तरह एक बल देते हैं कि वो पूरी पूरी तरह से आगे बढ़ें। तो it is definitely a journey forward.
जी ठीक है, तो छोटी छोटी कोशिशों से बड़े परिणाम की उम्मीद की जा सकती है। बहुत शुक्रिया आप तीनों को स्टूडियो में आने के लिए, चर्चा में अपनी राय रखने के लिए। तो संविधान ने अधिकार दिए महिलाओं को और महिलाओं की स्थिति में सुधार आता हुआ नजर भी आता है। ये ये सुधार, ये तरीका यूं ही और बढ़ता रहे, खूबसूरत होता रहे, इसी उम्मीद के साथ Desh Deshantar में आज बस इतना ही। लेकिन आप हमारे कार्यक्रम यूट्यूब पर देख सकते हैं। आप जानते ही आपके सुझावों का, आपके रिएक्शंस का हमको बेसब्री से इंतजार रहता है। तो फिलहाल के लिए इतना ही। बाकी खबरों के लिए आप देखते रहिए Rajya Sabha TV. नमस्कार।